जय हिंद साथियों, आप सभी का स्वागत है ITI plus के एक नए वीडियो के साथ में। तो यहाँ पर BRO gref की ओर से skt यानी store keeper technical और des यानी डीजल इंजन स्टैटिक की ओर से काफ़ी बड़ी वैकेंसी आई हुई है। यहाँ पर फॉर्म अप्लाई होना शुरू हो चुका है। अगर आपने फॉर्म अप्लाई अभी तक नहीं किया है तो जल्दी से कर दीजिए, क्योंकि आपको पता है इस फॉर्म को ऑफलाइन भरा जा रहा है और जो है टाइम से पहुँचना वहाँ पर ज़रूरी है, तो ही जाकर आपके admit card जारी किए जाएंगे। तो फ्रेंड्स, यहाँ पर आपको पता है कि BRO gref की ओर से admit card जारी करने के लिए यहाँ पर 10 गुना कैंडिडेट को लिया जाता है। जितनी वैकेंसी है उसके 10 गुना कैंडिडेट के लिए यहाँ पर बुलाया जाता है एग्जामिनेशंस के लिए। तो फ्रेंड्स, आज की इस वीडियो में बात करेंगे कि cutoff क्या जाएगी admit card के लिए, जो skt के लिए या फिर des की जो cutoff क्या जाने वाली है admit card के लिए। तो बने रहिएगा इस वीडियो पर। फ्रेंड्स, अगर आप इस चैनल पर नए हो तो आपसे रिक्वेस्ट है इस चैनल को सब्सक्राइब कर दो और जितना हो सके इस वीडियो को शेयर जरूर कीजिएगा। वीडियो को लाइक नहीं किया तो वीडियो को लाइक कर दीजिए। चलिए शुरू करते हैं। तो वीडियो शुरू करने से पहले आपको जो है एक बार मैं बता दूं, ये वैकेंसी का जो है नोटिफिकेशन है जिसमें यहाँ पर बताया गया है किस पोस्ट के लिए कितनी यहाँ पर वैकेंसी है। तो आप देख सकते हैं यहाँ पर जो store keeper technical की बात करते हैं, यहाँ पर कुल मिलाकर देखें तो 377 यानी 377 वैकेंसी अवेलेबल है store keeper technical के लिए। वहीं बात करें multi skilled worker diesel engine static की, तो कुल मिलाकर यहाँ पर 499 यानी लगभग देखें तो यहाँ पर 500 वैकेंसी है des की। और कुल मिलाकर देखें तो यहाँ पर 876 वैकेंसी है store keeper technical और des दोनों मिलाकर के। अब बात कर लेते हैं कि cutoff क्या रहने वाली है। तो फ्रेंड, जैसा कि आपको स्क्रीन पे दिख रहा है, ये पिछला cutoff है, जो पिछली बार वैकेंसी आई थी उसका यहाँ पर cutoff है। आप देख सकते हैं यहाँ पर जो cutoff पिछला बार था, जनरल का यहाँ पर 74 था, 74, एससी का 76, एसटी का सेवन सिक्सटी एट और यहाँ पर ओबीसी का एटी एट, एटी था फ्रेंड्स। ठीक है, आप देख सकते हैं सबसे जो ज़्यादा cutoff गया है यहाँ पर ओबीसी का गया है, 80 प्लस यहाँ पर cutoff गया हुआ है। और ईडब्ल्यूएस का यहाँ पर बात करें तो 74 है। तो ये जो है पीछे वाली वैकेंसी की cutoff थी जो कि यहाँ पर कैंसिल कर दिया गया था। ये जो cutoff, इस cutoff से आप अंदाज़ा लगा सकते हैं कि इस बार की cutoff कितने जाने वाली है। तो फ्रेंड्स, इस बार भी store keeper technical की जो cutoff है वो अप्रोक्स बात करें तो यहाँ पर 75 प्लस ही रहने वाली है। अगर आपका 75 प्लस है तो ही आपका यहाँ पर admit card आने की चांसेस बन रहे हैं, नहीं तो फ्रेंड्स यहाँ पर आपका admit card हो सकता है नहीं आए। अगर आपका 75 प्लस है तो आप बिल्कुल सेफ जोन में है, आपका admit card यहाँ पर आने के चांसेस हैं। अब बात कर लेते हैं फ्रेंड्स जो des की है उसकी, यहाँ पर driver engine static की बात कर लेते हैं, इसकी cutoff कितने आने वाली है। तो फ्रेंड्स यहाँ पर इसकी कोई cutoff नहीं है। ठीक है, अगर आपने सही तरीके से फॉर्म अप्लाई किया हुआ है, ठीक है, अगर आपने जो भी फॉर्म जो क्राइटेरिया थे, जो भी आपका एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया है, जितने भी डॉक्यूमेंट्स वहाँ पर लगाने थे, सबने आपने अच्छी तरीके से फुलफिल किया हुआ है, फोटो पे सिग्नेचर किया हुआ है, जो जहाँ पे यहाँ पर थंब इंप्रेशन देना था वहाँ पर दिया हुआ है। सारे फॉर्म अगर आपने सही से फिल किया हुआ है तो आप बिल्कुल आपका admit card आ जाएंगे। इसके लिए कोई cutoff यहाँ पर नहीं बनने वाला है, क्योंकि आपको पता है फ्रेंड्स यहाँ पर वैकेंसी काफ़ी अधिक है, चार सौ निन्यानवे यहाँ पर कुल मिलाकर DES की वैकेंसी है। और इस बार जो है, इस बार जो है केवल एम एम भी और ट्रैक्टर, एम एम भी और ट्रैक्टर वाले ही अप्लाई किए हैं और इस बार जो है डीजल वाले को अप्लाई नहीं करवाया गया है, केवल एम एम भी, ठीक है, और उसके बाद ट्रैक्टर मैकेनिक, ठीक है, यहाँ पर मैकेनिक ट्रैक्टर का ही यहाँ पर फॉर्म अप्लाई हुआ है। तो इस बार भी cutoff, इसका कोई cutoff नहीं रहने वाला है। अगर आपने सही तरीके से फॉर्म अप्लाई किया है तो आपके हंड्रेड परसेंट चांस है आपके admit card आएंगे, ठीक है। जैसे इसके बारे में कोई और अपडेट आती है तो आपको समय समय पर मैं इस वीडियो के माध्यम से इस चैनल पे बताते रहता हूँ, तो इस चैनल को सब्सक्राइब करके जरूर रखिएगा। चलिए मिलते हैं किसी नए वीडियो के साथ, तब तक के लिए आपसे रिक्वेस्ट है इस वीडियो को जितना हो सके वीडियो को शेयर कीजिए, वीडियो को लाइक कीजिए, चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। चलिए मिलते हैं किसी नए वीडियो के साथ, तब तक के लिए बहुत बहुत धन्यवाद।